तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Bitcoin की, Bitcoin में जो investment है उसके बारे में बात करेंगे Bitcoin की जो current situation चल रही है, जो इसका price जो है वो इतना उपर जाता जा रहा है, उसके coding आपकी जो investment है वो कहां stand करती है, उसके बारे में बात करेंगे तो आज हम थोड़ा Bitcoin के ही बारे में बात करेंगे मार्किट कैसी चल रही है, condition क्या चल रही है, altcoin की क्या condition चल रही है, इनके बारे में बात नहीं करेंगे, नहीं Bitcoin की कोई analysis वगेर हम करेंगे, हम सिर्फ जो current situation उसके according हमारी जो investment है जो आपने और हमने invest किया हुए Bitcoin में वो कहा stand करती है, और future में कहा stand करेंगे, इनी सब चीजों के बारे में आज हम बात करेंगे, तो दोस्तो आज का topic स्टार्ट करने से पहले आईए देखते हैं कि Bitcoin की situation क्या चल रही है, coin market cap पर अगर हम जाएं तो दोस्तो coin market cap पर अगर आप जाकर इसकी जो dominance देखें तो आप बहुत ही impressive dominance है Bitcoin की अगर आप देखें, तकरीबन 60% के आस पास चल रही है दोस्तों, और इससे पहले अगर आप पीछे जाएं तो Bitcoin की dominance तकरीबन 80% थी और अब 60% पर चल रही है, आज की जो situation चल रही है, उसकी according, और दोस्तों अगर Bitcoin के अगर हम chart को देखें, तो अगर जो current chart जो चल 11,350 के आस पास चल रहा है, दोस्तों अगर आप पीछे जाएं, अगर आप देखें, Bitcoin का price जो था पीछे April में 4000 से नीचे था, और अगर आप देखें, अब जो है वो 11,300 के आस पास चल रहा है, अगर आप देखें, जिसने भी April में Bitcoin के अंदर investment की होगी, उसकी जो investment है वो अगर उस time पे invest करके अपनी investment को hold करके रखा होगा, तो अच्छा खासा profit हो रहा है, लेकिन दोस्तों, सबसे बड़ी बात यहां पर यह आती है, कि अब जो Bitcoin का price 11,300 के पास चल रहा है, आपने जो investment, आगर जो मान लीजिए, आपने 4000 से नीचे Bitcoin को करीता है, और अब 11,000 से कर देना चाहता हूं कि Bitcoin का जहां तक मैंने देखा है, मेरी जो experience है, उसके according, Bitcoin एक funny coin है, इसके price का कभी कुछ नहीं पता है कि यह कहां पर जाकर रुकेगा, कहां पर जाकर नीचे गिरेगा, कहां जाकर उपर उठेगा, तो एक बहुत ही funny currency है, digital currency मैं काऊंगा, जो बहुत ही funny है इसका price, अब आप देख सकते हैं कि पिछले दो महिने में इसका price आप देख सकते हैं कितना उपर आ गया है, 4000 से तक चल रहा था और 4000 से सीधा उपर 11000 से उपर चल रहा है, तो दोस्तों, अगर आप यह सोचते हैं कि आप छोटे से profit के लिए, मान लीजे आपने यहां पर 4000 से नीचे, अगर बिट कोई में 1 लाख invest किया था, तो आपको कितना profit यहां पर आ रहा है, सिरफ 1 लाख का या 1 लाख का उपर profit आ रहा होगा, तो दोस्तों, क्या आप इसी profit के लिए अपने investment की थी, अगर आपने इसी profit के लिए investment की थी, तो आप पैसा निकाल लीजे, आपको डबल होगे, आपका पैसा निकाल लीजे, लेकिन उसके बाद आप क्या करोगे, उस पैसे का आप करोगे क्या, आप फिर से दुबारा से investment करोगे, लेकिन कहां पर करोगे, जहां तक आप देखें, और दूसरी जितनी भी market है, वो property market हो, या बैंक में डालोगे, या आपको इतना profit नहीं होने वाला है, जितना bitcoin में हो गया है, तो दोस्तो मैं तो यही कहूंगा, कि bitcoin जो मेरी सोच है, जो मुझे जो लग रहा है, bitcoin में छोटे-छोटे profit की बजाय है, अगर आप इसे long term के लिए investment करें, तो यह आपके लिए बहुत ही फाइदे मंध हो सकता है, दोस्तो अगर जो हम पीछे जाएं, जब bitcoin का price 300-400 dollar के आस पास चलता था, 2015-2014 से नीचे पीछे अगर हम जाएं, जिन लोगों ने उस time पे investment की थी, उन्होंने investment किया था, यह सोच कर नहीं किया था, कि अगर उन्होंने 500 dollar अगर इसके अंदर invest किया है, तो 1000 हो जाएगा, वह निकाल ल लेकिन आप वही लोग winners हैं, दोस्तों, 2017 में वही लोग winners बन गए, क्योंकि उन्होंने जो coins लेकर, उनको भूल गए थे, उन्होंने अपने wallet में, जहां पर भी cold wallet, hot water wallet जहां भी रखे थे, वहां पर रखके, वह तकरीबन coins को भूल गए थे, और 2017 में, जब 20,000 जब bitcoin का rate गय जाद आया और सब उस टेम पर millionaire बन गए, तो दोस्तों, यह बहुत से केस पूरे वर्ड में हुए हैं, लोगों ने सिरफ इसके अदर investment की थी, एक funny वैसे just time pass के लिए के नई चीज है, investment कर देते हैं, लेकिन दोस्तों, वह millionaire बन गए, अब उन्होंने यह तो नहीं सोचा था क कि अगर इसके अंदर हम एक लाक रिए उस टेम पर लगा दिया, हम दो लाक हो जाएंगे, निकाल लेंगे, ऐसा कुछ नहीं हुआ था, तो दोस्तों, यहां पर भी यह situation है, अगर आप इस टेम पर investment करते हैं, माल लीजिए अगर अब 11,000 की investment, 11,000 से उपर rate Bitcoin का चल रहा है, अगर आप अब investment करते हैं, और यह सोच के investment करते हैं, कि मेरा पैसा double हो जाएगा, तो मैं निकाल लूँगा, दोस्तों, वो investment करने का फाइदा नहीं है, क्योंकि अगर आप daily trader हैं, या short term trader हैं, तो आप करिए, अगर आप इस तरह से खेलते हैं, यह trading market में, तो आप करिए, यह आप का काम हो सकता है, लेकिन आपके और हमारे जैसे छोटे investors हैं, जो profit ना दे के, मतलब investment करने के बाद आप अच्छी return चाते हैं, तो उनके लिए तो यही राय होगी, दोस्तों, कि आप invest करिए, लेकिन long term के लिए invest करिए, बैतो यही राय दुआ कि अगर आप अभी investment करते ह अगर आप अभी इसके अंदर investment कर देते हैं, तो उसको करने के बाद आप उस coin को भूल जाएगे, जो भी आपने bitcoin के अंदर डाला है, उसे भूल जाएगे, अब तकरीबन 5-7 साल, 10 साल के लिए भूल जाएगे, वो आपकी एक FD की तरह होगा, जैसे इंडिया में बैंक में fix deposit करते हैं, दोस्तों चे 5-7 साल की fix deposit होती है, उसके बाद आप उसमें पैसा निकालते हैं, आपको interest मिलता है, वो आपका profit हो जाता है, लेकि दोस्तों, बिटकोइन बोर डिफरेंट है, इसके अंदर दोस्तों, अगर आप 50,000 आज लगा रहे हैं, और माल लिजे, अगले पांस सालों के अंदर 50,000 डोर तक चला जाता है, तो आप देख सकते हैं, आपको कितना profit हो सकता है, तो दोस्तों, बात यहां पर यह आती है कि investment कैसे की जाए, आपको बहुत से लोग कहेंगे कि आप पैसा डाल दीजे, डबल हो जाएंगे, मैं निकाल लूगा, आप आपको profit हो जाएगा, डबल हो जाएगा, आप निकाल लीजे, माल लीजे, अगर आज आप एक लाख bitcoin के अंदर डालते हैं, और कल को पैसा नीचे गिर गया, तो आप को गयो, मेरा तो पैसा नीचे चला गया, अब मैं पैसे को निकाल लेता हूँ, दोस्तों, उसका भी कोई coins को रख दीजिए, आप अपनी एक तरह से एक retirement के लिए आप उसे प्लान कर सकते हैं, bitcoin जो है, वो long term investment के लिए बना है, चाहे वो 6 महिने के investment हो, साल की हो, चाहे वो 10 साल की investment हो, daily traders होते हैं दोस्तों, वो बहुत ही different है, क्योंकि वो उनका काम है, daily traders का, daily trading करना और profit निकालना, वो बहुत ही technical चीज़ आयती है, बहुत ही difficult चीज़ है, उसमें risk भी बहुत ज़्यादा होता है, और जो daily trading करते हैं, दोस्तों, वो daily traders हैं, उनके पस पहले ही बहुत सा पैसा है trading करने के लिए, अगर आपके और हमारे जैसे जो 2-3 लाक पर लगा देंगे इसके अंदर, और मान लीजी, वो पैसा डूब गया, तो फिर आप daily trading कहां से करेंगे, तो दोस्तों, कहने का मतलब ये है, कि हम bitcoin के बारे में यही बात मैं आज कर रहा हूं, कि bitcoin के अंदर अगर आप invest करना चाहते हैं, तो इसमें long term के लिए invest करिए, जितना हो सके, जितने ज़्यादा सालों के करेंगे, उतना ही आपको profit होने वाला है, दोस्तों, अगर आप देखें bitcoin के history, देखें, bitcoin का price कुछ भी नहीं था 2015 में, बहुत ही नीचे price था, तकरीबन 400-500 पता नहीं, मुझे याद भी नहीं कितना था, अगर जो मैं यहाँ पर computer वरपने check करूं, तो दोस्तों, यहाँ पर 11,000 डोलर से भी उपर है, तब ही मैं कहा हूँ, यह बहुत ही funny currency है, क्योंकि इसके अंदर आप invest करिये, long term के लिए करिये, आप कभी भी इसके अंदर short term के लिए, मत खेलिए, क्योंकि बहुत से लोग हैं, जो daily यह जानना चाहते कि bitcoin का price क्या चल रहा है, तो उस तो उसका किस तरह की news आ रही है, दोस्तों एक बहुत ही अच्छा article है, जो जिसको मैं पढ़ रहा था, उस article में यही बताया गया था, कि bitcoin का price 11,000 से उपर गया है, वो सिर्फ और सिर्फ फेस्बुक की जो news आई है, उसकी वज़े से गया है, और जिसका मैंने पिछली video में भी बात की दोस्तों, फेस्बुक ने जो announcement की है, उसके बाद bitcoin का price 11,000 से उपर गया है, और अभी वी उपर चड़ता जा रहा है, क्योंकि दोस्तों, जो facebook है, वो world का बहुत बड़ा platform है, social media platform है, तो दोस्तों, facebook अब अपना coin जो है, वो launch करने वाला है next year, आप देख सकते हैं कि उसके ब दोस्तों, वही एक resistance है, वहाँ पर पोचने के बाद, उसके बाद bitcoin कहा रुकेगा, मुझे नहीं पता है, लेकिन, बहुत ही positive मुझे feeling आ रही है, कि bitcoin जो है, वो बहुत ही उपर जाने वाला है future में, अगर आप आज invest करते हैं, तो उससे लंबे time तक करके भूल जाएए, मैं तो कहता हूँ, उसको पांस-दस सालों तक के लिए रख दीजे, और जो आप अपनी normal work, जो भी आप job करते हैं, जो भी आप काम करते हैं, बिजनेस से, उसमें अपना ध्यान उसमें लगाई है, bitcoin की तरफ मुड़ के मत देखिए, दोस्तों, वो सारे लोग जो millionaire बने थे, जो करोड़ोपती, अर्वोपती बने हैं, वो सब उस time पर जिस time पर bitcoin start हुआ था, उस time पर coins लेकर उन्होंने छोड़ दिये था, उन्होंने उसकी तरफ देखा तक नहीं था, तो दोस्तों, यहाँ पर यही चीज करने की जरूरत है, इसमें patience रखने की जरूरत है, और एक बार bitcoin करके, डेली मैं देखूंगा, भी पैसे बढ़ेगे हैं, तो मैं निकाल लूँगा, उसको कोई फायदा निया, दोस्तों, जिसतना पैसा आप in करेंगे, out करेंगे, उतना ही पैसा jeb से जाएगा, तो दोस्तों, यह है bitcoin की कहानी, इसके बारे में मैं थोड़ा सोच रहा था, कि bitcoin का जो अब जो एक funny trend आया है, जो bullish run है एक तरह से, और bitcoin जो उपर ही उपर जाता जा रहा है, नीचे आने के कोई मुझे chances अभी नहीं लग रहे हैं, जब तक कि अगर, हाँ दोस्तों, अगर जो हो सकता है कि facebook कलको announcement कर देंगे, हम अपना जो decision और वापिस ले रहे हैं, तो bitcoin दोस्तों, 4000 से भी नीचे जाके रुकेगा, मुझे ही लगता है कहाँ जाके रुकेगा, लेकिन बहुत नीचे गिरने वाला है, तो दोस्तों, जब तक ये facebook की news चल रहे है, facebook ने जो announcement की है, और जो जब तक इसका coin आएगा market मेर, तब तक तो दोस्तों, मुझे लगता है कि 20,000 तक पहुच जाना चाहिए, क्योंकि इसका trend चल रहा है, वो बहुत ही अच्छा चल रहा है, इस टेम पे, और हाँ दोस्तों, दूसरी बात में भूल गया करने के लिए, कि आपको investment अब करना चाहिए, कि नहीं करना चाहिए, कि लेट हो चुके है, दोस्तों, कुछ late नही सकते हैं, और आपको profit ही होगा, बस आपको patience रखने की जरूरत है, तो दोस्तों, ये थी आज bitcoin की कहानी जिसके बारे में मैं सोच रहा था, और आपके साथ मैंने share भी की है, उमीद है ये video आपको पसंद आई होगी, अगर पसंद आई है तो इसे like जरूर करिएगा, thumbs up जरू के साथ तब तक के लिए, बाए बाए